Hello my dear friends, ADM education hub के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का एक बार पुनः स्वागत है दोस्त। <laughs> जल्दी से आप सभी लोग लाइव आ जाइए और आज की इस क्लास में हम लोग जो है Educational Development के बारे में पढ़ेंगे। मतलब सामा जो शिक्षा का विकास है वो आपका स्टार्टिंग से लेकर के, यानी आपका वैदिक काल से विकास शुरू होता है तब से लेकर के हम लोग स्वतंत्रता के पूर्व तक कौन-कौन सी चीज़ें हुई, वो एक जो है एक ही वीडियो में सारी की सारी बातें और उन्हीं सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे जो कि महत्वपूर्ण होंगी। ठीक है, फालतू की डिस्कशन हम लोग नहीं करेंगे, यानी जो चीज़ें महत्वपूर्ण हैं आपके एग्जाम में पूछी जा सकती हैं या पूछी जाती हैं उनके बारे में ही हम बात करेंगे। ठीक है, जल्दी से एक बार आप हमको बता दीजिए कि आवाज़ वगैरह सब कुछ क्लियर है। <clears throat> Priyanka Kumari good, good afternoon. एक बार आप हमको बताइए कि आवाज़ आपको क्लियर है और एक बार शेयर कर दीजिए कि क्लास स्टार्ट हो गई है। ठीक है, एक बार जल्दी से शेयर कर दीजिए और बता दीजिए क्लास स्टार्ट हो गई है। चलिए ओके, क्लियर है। सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं वैदिक कालीन शिक्षा, है ना। देखिए शिक्षा के विकास को जो है दो भागों में बांटा गया। शिक्षा के विकास को, शिक्षा का जो विकास है, शिक्षा का विकास, शिक्षा के विकास को जो है क्या किया गया, दो भागों में बांटा गया है। ऐसे इसका अगर हमको अध्ययन करना है तो ये क्या है, स्वतंत्रता से पूर्व, एक है आपका स्वतंत्रता से पूर्व और दूसरा है स्वतंत्रता के बाद, स्वतंत्रता के बाद। ठीक है, स्वतंत्रता के पूर्व और स्वतंत्रता के बाद। ओके, स्वतंत्रता से पूर्व का जो काल है वो कहाँ से है, वो है आपका वैदिक काल से शुरू होता है। वैदिक काल से, काल से आपका कहाँ तक रहेगा, ये रहेगा सन 1900 आज़ादी तक या आज़ादी के पूर्व, पूर्व। ठीक है, ये यहाँ से यहाँ तक रहेगा। और इसके बाद ये जो स्वतंत्रता वाला है, स्वतंत्रता के बाद ये सन 1948, 1948, ये 1947 तक रहेगा।
ये 1948 से लेकर के ये आपका 2020 तक, ठीक है, जो भी शिक्षा में विकास हुआ होगा, यानी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। और लेकिन वो डिस्कस किस पर करेंगे, वो हम लोग एक 2020 की राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 पर एक अलग वीडियो लेकर के आएँगे, फिर उसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है। आज का जो ये वीडियो होगा, आ, कोशिश करेंगे कि ये पूरा जो है 1900, ये आपका 2012 2013 तक जो कुछ भी हुआ है वहाँ तक कवर करने के लिए, अगर नहीं हो पाता है तो हम लोग जो है कवर करेंगे आपका उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस तक, ठीक है। क्या-क्या चीज़ें हुई और उनमें क्या-क्या चीज़ें महत्वपूर्ण हैं, सिर्फ उसी के बारे में बात करेंगे। जो फालतू बहुत सारा कंटेंट आपको दिया गया है बुक्स में, सारे कंटेंट पर बात नहीं करेंगे, हम उन्हीं कंटेंट्स पर बात करेंगे जो कि पीजीटी एजुकेशन में, आपका असिस्टेंट प्रोफेसर बीएड और एजुकेशन में, CUET, M.Ed एंट्रेंस, इसके साथ ही साथ इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, दिल्ली यूनिवर्सिटी और स्टेट जितनी भी स्टेट यूनिवर्सिटी हैं और सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं, जो M.Ed एंट्रेंस देने वाले हैं विद्यार्थी उनके लिए भी, साथ ही साथ जो पीएचडी एंट्रेंस देने जा, ये जो है एक ऐसा वीडियो है जो सुपर टेट वालों के लिए भी काम का है, यूपी टेट वालों के लिए काम का है, यानी ओवरऑल सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, ठीक है। क्योंकि जितनी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा उतने में से ही आपके हर बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, राइट। चलिए शेयर कर दीजिए एक बार, एक बार सभी लोग शेयर करिए, और लाइक जिन लोगों ने नहीं किया है वो लाइक कर दीजिए। देखिए वैदिक कालीन शिक्षा पहली चीज़ आई है, पहला है आपका वैदिक कालीन, वैदिक काल, वैदिक कालीन शिक्षा, कालीन शिक्षा, ठीक है। हम लोग जो है उस पर नहीं बात करेंगे कि इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक है, ठीक है। वैदिक कालीन शिक्षा में जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो है आपका शिक्षा का माध्यम क्या था, वैदिक काल में शिक्षा का माध्यम क्या था, वैदिक काल में, काल में शिक्षा का माध्यम, शिक्षा का माध्यम संस्कृत था। शिक्षा का माध्यम क्या था? संस्कृत था। किस चीज़ की पढ़ाई होती थी? वेदों की शिक्षा दी जाती थी, वेदों की शिक्षा दी जाती थी, वेदों की शिक्षा दी जाती थी। इसके साथ ही साथ जो है जो इसका अंतिम लक्ष्य होता था, अंतिम लक्ष्य, इसका अंतिम लक्ष्य होता था क्या? शिक्षा का अंतिम लक्ष्य क्या था? मुक्ति प्राप्त करना, है ना। वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली का जो अंतिम लक्ष्य था वो मुक्ति प्राप्त करना था, ठीक है, मुक्ति प्राप्त करना, ओके। इसमें जो है आप आ, ये जो है अंतिम लक्ष्य क्या था? मुक्ति प्राप्त करना था। इसके साथ ही साथ जो है अगर हम इसमें संस्कारों की बात करें तो इसमें जो है तीन संस्कार मुख्य रूप से होते थे। तीन संस्कार कौन-कौन से होते थे? आइए संस्कारों की बात कर लें। <clears throat> संस्कार। तो तीन संस्कार प्रमुख रूप से इसमें होते थे। पहला आपका होता था विद्यारंभ संस्कार, विद्यारंभ संस्कार, विद्यारंभ। दूसरा होता था उपनयन संस्कार, उपनयन संस्कार, उपनयन संस्कार और तीसरा होता था समावर्तन संस्कार, समावर्तन या समापवर्तन संस्कार, ठीक है, समावर्तन या समापवर्तन संस्कार, ठीक है। विद्यारंभ संस्कार जो है कितने वर्ष से कितने वर्ष की आयु में होता था? तो ये जो है आपका पाँच वर्ष की आयु में शुरू होता था, है ना। ये जो है विद्यारंभ संस्कार आपका कितने वर्ष में होता था? पाँच वर्ष में, है ना। इसको जो है क्या बोलते थे? इसको एक और नाम से जानते थे, चूड़ाकर्म संस्कार। इसको जो है चूड़ाकर्म, चूड़ाकर्म संस्कार भी बोलते थे। इसको जो है क्या बोलते थे? चूड़ाकर्म संस्कार भी बोलते थे, है ना। Kalpana Kumari, good good afternoon, ठीक है। इसके बाद उपनयन संस्कार को जो है, उपनयन संस्कार आपका इसको क्या बोलते थे? मौजी बंधन संस्कार भी बोलते थे, मौजी बंधन संस्कार। इसको जो है क्या बोलते थे? इसको मौजी बंधन संस्कार भी बोलते थे। इसमें जो है अलग अलग वर्ग विशेष के लिए, है ना। इसमें देखिए सबसे पहले तो शूद्रों को शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार नहीं था, है ना। पूर्व वैदिक काल में शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार था, लेकिन उत्तर वैदिक काल में जो है इसमें शूद्रों को शिक्षा प्राप्त करने का कोई भी अधिकार था ही नहीं कि वो शिक्षा प्राप्त कर सके। ओके, तो जब उन्हें शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार नहीं था तो उनको तो उससे बाहर ही कर देंगे, है ना। अब इसमें जो है जो तीन वर्ण थे, वर्ण व्यवस्था थी उस समय, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र हुआ करते थे। तो तीन जो वर्ण थे उनको शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार था। तो जिस आयु में वो एडमिशन उनका होता था वो लिख लीजिए। अगर ब्राह्मण होता था, ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य, वैश्य, ठीक है। ब्राह्मण छात्र का जो एडमिशन होता था वो जब उसकी एज होती थी आठ वर्ष, ठीक है, जब उसकी आठ वर्ष होती थी आयु, तब उसका उपनयन संस्कार होता था। और देखिए विद्यारंभ संस्कार में क्या होता था? विद्यारंभ संस्कार में जो है बच्चे को जो गुरु होते थे, गुरु के समक्ष बच्चे को लाया जाता था, यानी ये जो संस्कार होता था घर में ही होता था, ठीक है। माँ जो है अपने बच्चे को गुरु के समक्ष लेकर के आती थी, उसको नहला धुला करके और उसको पीले वस्त्र धारण करवाती थी। इसके बाद फिर जो है उसको ओम लिखना, है ना। जो गुरु होते थे वो उंगली पकड़ करके ओम लिखना सिखाते थे, नहीं कुछ वेदों का उच्चारण करने के लिए बोलते थे, और वो जो है जैसे वो उच्चारण करते थे और वैसे ही अगर बच्चा उच्चारण कर दिया तो उनका उसका जो है विद्यारंभ संस्कार हो जाता था। लेकिन उसके बाद जब बच्चा जो है जैसे ब्राह्मण कुल का है और अगर उसकी आयु आठ वर्ष हो जाती थी तब आठ वर्ष की आयु में उसका उपनयन संस्कार होता था, और उपनयन संस्कार में उपनयन संस्कार जो होता था वो गुरुकुल में जाने के लिए होता था, है ना। यहाँ से उसकी औपचारिक शिक्षा प्रारंभ होती थी। तो क्वेश्चन में आपका पूछा जाता है कि औपचारिक शिक्षा प्रारंभ के समय वैदिक काल में कौन सा संस्कार होता था, तो ये आपका उपनयन संस्कार होगा, ठीक है। या विद्यारंभ संस्कार जो है कब होता था, तो ये जो है घर में ही होता था जब अनौपचारिक मतलब वो शिक्षा प्राप्त करता था, ठीक है। शिक्षा की यहाँ से शुरुआत होती थी विद्यारंभ संस्कार से, ओके। उपनयन का मतलब भी होता है, उपनयन का अर्थ होता है पास, समीप ले जाना, गुरु के पास लाना, ठीक है। ये जो उपनयन है, उपनयन का अर्थ होता है समीप लाना। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछता है, समीप लाना, ठीक है। समीप लाना किसके समीप लाएगा? समीप लाने का मतलब हो गया ये जो है किसको समीप, किसके समीप लाएगा? गुरु के समीप लाएगा, ठीक है। समीप लाना या पास ले जाना, ओके। अब इसमें जो है आठ वर्ष जो इसकी आयु होती थी, समीप लाना हो गया, इसमें आठ वर्ष आपकी ब्राह्मण की आयु हो गई। और जब बच्चा जो है अगर क्षत्रिय कुल का होता था, जब उसकी आयु ग्यारह वर्ष होती थी तब उसका जो है क्या होता था, उपनयन संस्कार होता था। जब क्षत्रिय कुल का है तो उसका जब आयु बारह वर्ष होता था तब उसका जो है क्या होता था, उपनयन संस्कार होता था। उपनयन का मतलब क्या है? उपनयन का मतलब है पास ले जाना या समीप ले जाना। किसके समीप? गुरु के समीप, ठीक है ना। इसी समय जो है जब बच्चा जो है गुरुकुल में चला जाता है, उपनयन संस्कार के बाद बच्चे को द्विजन्मा भी बोलते हैं। बच्चे को क्या बोलते थे? द्विजन्मा भी बोलते थे, ठीक है। जो छात्र होते थे ये सारे साहेब किसी भी कुल के हों, अगर वो उनका जो है उपनयन संस्कार हो जाता था तो उन्हें जो है क्या बोलते थे, उनको हम बोलते थे द्विज, द्विज बोलते थे या द्विजन्मा बोलते थे, द्विज बोलते थे या द्विजन्मा बोलते थे, है ना। उसका दूसरा जन्म माना जाता था। जब वह गुरुकुल में चला जाता था तो उसका जो है ये दूसरा जन्म माना जाता था, ठीक। इसके बाद आता है समावर्तन संस्कार। समावर्तन संस्कार जिस प्रकार से वर्तमान में आपका ये वर्तमान में जो दीक्षांत समारोह होता है, कन्वोकेशन होता है, ठीक उसी के तर्ज पर ये होता था। जब बच्चा जो है 25 साल की शिक्षा प्राप्त कर लेता था, मतलब जो है वो कोई एक वेद की शिक्षा प्राप्त करता था, कोई दो वेद की, तो हर व्यक्ति को जो है अलग-अलग उपाधियां भी दी जाती थी। जो वे एक वेद का शिक्षा अर्जित करता था उसे एक उपाधि मिलती थी, जो दो वेद का, तीन वेद का, चार वेद का जो अध्ययन कर लेता था तो वो जो है यहाँ पे फिर जो उसको उसकी लगभग लगभग जब एज 25 साल हो जाती थी तो उसको जो है वहाँ से निकल जाना होता था। समावर्तन संस्कार होता था। समावर्तन संस्कार के बाद उसकी शिक्षा क्या हो जाती थी, पूरी मान ली जाती थी। और इसके बाद जो है उसे क्या कर दिया जाता था, उसे जो है आ, गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करने की अनुमति दे दी जाती थी। ठीक है, जब तक बच्चा जो है गुरुकुल में रह, रहता था तब तक उसे ब्रह्मचर्य का पालन करना होता था और जैसे ही वो जो है गुरुकुल में समावर्तन संस्कार को पूरा करता था वैसे ही वो गृहस्थ आश्रम में प्रवेश कर सकता था, वो उसकी वो अपनी शादी वगैरह कर सकता था। ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया, समावर्तन संस्कार भी समझ में आ गया। चलिए अब इसमें जो है इसमें जितने भी वेद हैं, वेदों का अध्ययन करने के बाद M.Ed CUET की क्लास चल रही है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, शिल्पम कौन है आप त्रिपाठी, बिल्कुल वही चल रही है। चलिए ओके, इतना क्लियर हो गया आपको। यहाँ पर अब आपको डिग्रीज की बात करनी है, है ना। आइए डिग्री की बात कर लेते हैं, कौन कौन सी डिग्रियाँ चलती हैं। जब एक वेद का, जब कोई बच्चा क्या करता था, जब एक वेद का अध्ययन करता था, प्रमुख आ, क्या उपाधियाँ, प्रमुख उपाधियाँ, जब बच्चा जो है क्या करता था, एक वेद का अध्ययन करता था, कर लेता था, एक वेद का अध्ययन करने पर, वेद का अध्ययन करने पर, अध्ययन करने पर, करने पर, एक वेद का अध्ययन करने पर उसको क्या कहते थे, उसे जो है स्नातक बोलते थे, पर बच्चे को स्नातक बोलते थे, पर स्नातक की उपाधि, स्नातक की उपाधि, और दो वेद का अध्ययन करने पर, दो वेद का, दो वेद का, दो वेद का अध्ययन करने पर, अध्ययन करने पर उसे वसु की उपाधि मिलती थी, उसे वसु की उपाधि दी जाती थी। ठीक है, जाती थी। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो जब कोई तीन वेद का अध्ययन कर लेता था, जब तीन वेद का अध्ययन कोई करता था, उसे हम क्या कहते थे, तीन वेद वाले को कहते थे रुद्र, है ना। जब कोई जो है क्या करता था, तीन वेद का अध्ययन करने, तीन वेद का अध्ययन करने वाले को रुद्र की उपाधि मिलती थी, रुद्र की उपाधि दी जाती थी।
दी जाती थी, ठीक है। जो लोग महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ M.Ed एंट्रेंस भी दे रहे हैं उनके लिए भी ये क्लास बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और जो लोग अभी भी पेड बैच में आना चाहते हैं, बिल्कुल अभी भी आपको एडमिशन बहुत ही नॉमिनल शुल्क में एडमिशन मिल रहा है, तो आप अपने पेड बैच में आ सकते हैं। पूरी की पूरी क्लास आप परचेस कर सकते हैं, सारी चीज़ें आपको एकदम सिस्टमेटिक तरीके से आपको वहाँ पे मिल जाएगी। वहाँ पे आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, सारी चीज़ें आपको वहाँ पे मिलेंगी, ठीक है। तो यदि आप चाहें तो पेड बैच में आप आ सकते हैं, ओके। चलिए, तीन वेद का अध्ययन करने वाले को क्या कहते हैं? रुद्र की उपाधि दी जाती है। जो चार वेद का अध्ययन कर लेता है उसे क्या मिलता है? हमारे चार ही वेद है ना, चार वेद हैं, तो मैक्सिमम कितने वेदों का अध्ययन वो कर सकता है? चार वेद का, ठीक है। जब चार वेद का अध्ययन वो करता है तो का अध्ययन करने पर करने पर उसे आदित्य की उपाधि मिलती है। बहुत लोगों का नाम है आदित्य, उसे आदित्य की उपाधि मिलती है, है ना, आदित्य की। ओके, क्लियर हो गया आपका। यहां से जो क्वेश्चंस बनेंगे, है ना, यहां से जो क्वेश्चन बनेंगे वो आपके इतने में से ही बनेंगे, ठीक है, इतने में से ही बनेंगे। जो आपका वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली है, आप कितना भी पेपर उठा करके देखिएगा, वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली में इससे ज़्यादा क्वेश्चन आपके नहीं बने हैं, चाहे वो किसी भी एग्जाम की तैयारी आप कर रहे हो, हर एक एग्जाम के पेपर को उठा के देख लीजिएगा। ये मेरा चैलेंज है, है ना, ये चैलेंज है, क्योंकि देखिए हम जो आपको पढ़ा रहे हैं उसकी हमने एनालिसिस बहुत ही बेहतर तरीके से करने का, असिस्टेंट प्रोफेसर का, चाहे बीएड का हो, चाहे आपका एजुकेशन का हो, या फिर आपका पीजीटी एजुकेशन हो, बीएचयू M.Ed एंट्रेंस हो, आपका डीयू हो, एएलयू हो, आपका एलयू हो, आपका इधर जो है गुरु घासीदास यूनिवर्सिटी है उसका हो, या आरआईई हो, लगभग लगभग हमने जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी और स्टेट यूनिवर्सिटी है, M.Ed एंट्रेंस है, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ, हर जगह का पेपर हमने बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा है और वहाँ से कंसाइज, मतलब वहाँ का एक कंक्लूजन निकाल करके लाया है कि ये इसमें ये ये चीज़ अगर आप कॉमन कॉमन चीज़ें कॉमन कॉमन चीज़ें हैं, अगर ये पढ़ लो तो कहीं पर भी आप एंट्रेंस देने जाओगे, कहीं पर भी आप कोई भी एग्जाम यूजीसी नेट भी देने जा रहे हो तब भी आपको यहाँ से क्वेश्चन मिल जाएगा, है ना। पहले तो डायरेक्ट क्वेश्चन आता था, अब यूजीसी नेट में अब डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आता है, उसमें जो है पूरा पूरा बड़ा बड़ा स्टेटमेंट के फॉर्म में आता है। ओके, चलिए आपको क्लियर हो गया, एक बार कमेंट कर दीजिए, ये आपको क्लियर हो गया। चलिए आइए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका बौद्धकालीन शिक्षा, ठीक है, क्या है? बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली।
शिक्षा प्रणाली। देखिए, जो लोग भी एडमिशन लेना चाह रहे हैं उनके लिए दो ऑप्शन है। एक तो जो हमारा एप्लीकेशन है ADM Education Hub नाम का, जो प्ले स्टोर पर एप्लीकेशन मिल जाएगा, आप वहाँ पे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिए, वहाँ से कोर्स को परचेस कर लीजिए, या फिर आप मुझसे जो है इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, इक्यानवे पच्चीस बयासी जीरो सात सौ अट्ठाईस, ठीक है। आपको मैं दूसरा तरीका बता दूंगा कैसे आपको एडमिशन मिलेगा, ठीक। चलिए आगे देखते हैं इसमें। देखिए इसमें क्या-क्या चीज़ें महत्वपूर्ण हैं। बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली में पहला तो यहाँ दो संस्कार होता है ना। यहाँ जो है अगर हम संस्कारों की बात करें तो दो संस्कार होते हैं, संस्कार, ठीक है। पहला आपका संस्कार होता है कौन सा, प्रवज्जा, पवज्जा या प्रवज्जा संस्कार, ठीक है, प्रवज्जा संस्कार, ओके। दूसरा जो है आप इसका जो इसमें जो दूसरा संस्कार होता है उसमें होता है उपसंपदा संस्कार, ठीक है। कौन सा, उपसंपदा संस्कार, संपदा संस्कार, ओके। जो पवज्जा संस्कार है वो आपके छह वर्ष की आयु में शुरू होता है, ठीक है। इसमें आपको बच्चा क्या करता है, यहाँ पर जो औपचारिक शिक्षा का प्रारंभ हो जाता है बच्चे का। अब यहाँ जो है आ, कोई जाति विशेष और कोई धर्म कोई वर्ग की बात यहाँ नहीं की गई है, यहाँ सभी को शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार, जैसे वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली में पूर्व वैदिक काल में सबको शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार था, उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों को भी शिक्षा प्राप्त करने का थोड़ा कम अधिकार कम हो गया था, और साथ ही साथ शूद्रों को तो बिल्कुल था ही नहीं। लेकिन यहाँ पर जो बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली में सभी को शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार था, स्त्रियों को भी शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार था, हाँ, लेकिन वो भी लिमिटेड लोगों को, इसमें भी है ना। इसके साथ ही साथ जो ये था आपका प्रव्रज्या संस्कार छः वर्ष की आयु में होता था, और यहीं से जो है शिक्षा का आरंभ होता था वैदिक काल में, है ना, औपचारिक शिक्षा का आरंभ। तो क्वेश्चन में आपका पूछा जाता है कि प्रव्रज्या संस्कार संबंधित है, प्रव्रज्या संस्कार कितने वर्ष की आयु में होता है, प्रव्रज्या संस्कार उपनयन संस्कार के समतुल्य है या नहीं है, है ना, इस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, ओके। उपसंपदा संस्कार आपका जब बच्चा जो है क्या करता था, अगर उसे क्या करना है, अगर उसे बौद्ध भिक्षु नहीं बनता बनना था, यानी जो है अगर उसको आजीवन अविवाहित नहीं रहना, उसको मठ में रह करके या विहार में रह करके उसको अगर शिक्षा मतलब उसको शिक्षक नहीं बनना है, बौद्ध भिक्षु नहीं बनना है, तो उसे जो है उसका एक संस्कार हो जाता था। जब एक पर्टिकुलर एजुकेशन वो प्राप्त कर लेता था तो उसका जो है क्या होता था, उपसंपदा संस्कार होता था, है ना। क्या होता था, उपसंपदा संस्कार होता था, ओके। चलिए, जो प्रव्रज्या संस्कार है आपका, यानी देखिए, ये जो आपका ये था प्रवज्जा संस्कार था, प्रवज्जा संस्कार आपका औपचारिक शिक्षा के प्रारंभ के समय मतलब प्राथमिक शिक्षा के समय था। ये उपसंपदा संस्कार हायर एजुकेशन में जब वो जाना चाहता था, यानी जब वो जो है क्या होता था, बौद्ध भिक्षु बनना चाहता था, ठीक है, तब उसका जो है आगे की जब शिक्षा वो प्राप्त करना चाहता था, यानी हायर एजुकेशन के लिए उपसंपदा संस्कार उसका होता था। और जो लोग ये नहीं करते थे, मान लीजिए उपसंपदा भिक्षु वगैरह नहीं बनना था, तो उनको जो है डायरेक्टली बाहर मिल जाता था, वो बाहर जा सकते थे, है ना। प्रवज्जा संस्कार, उपसंपदा संस्कार, ओके। इसके साथ ही साथ इसमें जो है एक चीज़ और है कि ये जो उपसंपदा संस्कार है, सॉरी ये प्रवज्जा संस्कार है, कौन सी पुस्तक में इसका वर्णन मिलता है? तो ये जो है महावग्न, इसका जो वर्णन है वो महावग्न, महावग्न नामक बौद्ध ग्रंथ में, बौद्ध ग्रंथ में इसका वर्णन मिलता है, ठीक है। प्रवज्जा संस्कार का जो वर्णन है वो बौद्ध ग्रंथ में, महावग्न नामक बौद्ध ग्रंथ में मिलता है। क्वेश्चन में आपका पीजीटी एजुकेशन में एक बार क्वेश्चन ये पूछा गया है कि प्रवज्जा संस्कार का वर्णन मिलता है कब? तो महावग्न संस्कार, महावग्न नामक ग्रंथ में, बौद्ध ग्रंथ में। ओके, चलिए, good evening Geeta Kaushik. Share करते रहिए आप लोग, शेयर करते रहिए सभी लोग। ओके, चलिए, प्रवज्जा का अर्थ क्या था? यहाँ प्रवज्जा का अर्थ क्या था? यहाँ प्रवज्जा का जो अर्थ था वो था, प्रवज्जा का अर्थ था बाहर जाना, है ना। क्या था? बाहर जाना। यानी यहाँ पर बच्चा क्या करता था, जब उसका प्रवज्जा संस्कार हो जाता था तो प्रवज्जा संस्कार का जो अर्थ था, प्रवज्जा का जो मीनिंग था वो क्या था? उसका बाहर जाना था, ठीक है, बाहर जाना। ओके, इसके साथ ही साथ इसमें जो है और भी चीज़ें महत्वपूर्ण हैं, जैसे जो प्राथमिक शिक्षा थी, देखिए इस इनकी जो शिक्षा की व्यवस्था थी वो दो, एक तो बौद्ध मठों में दी जाती थी और बौद्ध विहारों में दी जाती थी। जो प्राथमिक शिक्षा थी वो बौद्ध मठों में मिलती थी और जो उच्च शिक्षा थी वो जो है किसमें मिलती थी? बौद्ध विहारों में मिलती थी, ठीक है। इसमें एक चीज़ और जो है फेमस था वो जो है अग्र शिष्य प्रणाली, है ना, जिसको मॉनिटर सिस्टम बोलते थे, अग्र शिष्य प्रणाली। शिष्य, देखिए इसका थोड़ा सा कंट्रोवर्सी है, है ना, कई शिष्य प्रणाली जिसको हम जो है मॉनिटर की बात करते हैं, मॉनिटर, क्लास मॉनिटर, है ना, ये इसकी शुरुआत जो है वैदिक काल से ही मानी जाती है, लेकिन ये कंट्रोवर्सी है। कभी-कभी क्वेश्चन में जब ये क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन देता है तो कभी जो है ये बौद्ध काल मान लेता है, तो कभी जो है वो इस्लामिक, इस्लाम का काल मानता है, है ना, यानी मध्यकालीन शिक्षा मान लेता है, मुस्लिम कालीन शिक्षा मान लेता है, और कभी-कभी वैदिक कालीन मान लेता है, ठीक है। तो इसमें कंट्रोवर्सी है, लेकिन जो इसका जो ऑथेंटिक प्रमाण है वो आपको बौद्ध काल में ही देखने को मिलता है। अब वो डिपेंड करेगा कि जो आपका एग्ज़ाम लेने वाली जो वो एजेंसी है वो कौन सा आंसर मानती है है ना। चलिए, ये जो है बारह वर्ष की जब शिक्षा प्राप्त कर लेता था तो इसका जो है क्या होता था, उपसंपदा संस्कार होता था। बारह वर्ष की शिक्षा प्राप्त करने के बाद उसका उपसंपदा संस्कार होता था। प्राथमिक शिक्षा की अवधि छह वर्ष होती थी, है ना। एक पुस्तक थी, इसमें एक पुस्तक थी जिसकी हेल्प से वो जो है प्राथमिक शिक्षा देते थे, सिद्धरस्तु नामक, सिद्धरस्तु नामक, सिद्धरस्तु नामक एक पुस्तक है, पुस्तक जिसमें जिसमें कुल उनचास अक्षर हैं, कुल उनचास अक्षर हैं, अक्षर हैं, जिसकी मदद से, जिसकी मदद से सिद्धरस्तु नामक एक पुस्तक है, पुस्तक है जिसमें कुल उनचास अक्षर हैं, जिसकी मदद से प्राथमिक शिक्षा बच्चे को दी जाती है, प्राथमिक शिक्षा दी जाती है, दी जाती है। ठीक है, शिक्षा का माध्यम क्या है? शिक्षा का माध्यम है, शिक्षा का माध्यम है, का माध्यम पाली भाषा है। क्या है, कौन सी भाषा है? पाली भाषा, पाली भाषा है ना। शिक्षा का माध्यम पाली भाषा है। तो इतना है बौद्धकालीन शिक्षा में जो कि आपके लिए महत्वपूर्ण है। ओके, इतनी सारी चीजें आपके लिए महत्वपूर्ण हैं। इतना हो गया क्लियर, एक बार लिखिए।
एक सेकंड रुक जाइएगा थोड़ा सा। थोड़ा सा शेयर आप लोग। चलिए। आइए, मध्यकालीन शिक्षा। मध्यकालीन शिक्षा। मिडवल पीरियड में क्या था? मध्यकालीन शिक्षा। देखिए, मध्यकालीन शिक्षा को हम लोग क्या कहते हैं? इसको जो है मुस्लिम कालीन शिक्षा भी बोलते हैं, है ना? इसको क्या? मुस्लिम कालीन शिक्षा। मुस्लिम कालीन शिक्षा, ओके? इसको जो है क्या बोलते हैं? इसको मुस्लिम कालीन शिक्षा भी बोलते हैं, ठीक है? इसमें जो है आपके जो संस्कार होते हैं वो आपके केवल एक संस्कार। पहले वाले में क्या था? वैदिक काल में, वैदिक काल में आपको तीन संस्कार हुए, बौद्ध काल में आते आते दो संस्कार बचे, और इसमें जो है आ, ये मुस्लिम कालीन शिक्षा प्रणाली या मध्यकालीन शिक्षा प्रणाली जब आई तो उस समय जो है क्या हो गया था, केवल एक संस्कार बचा था जिसका नाम था बिस्मिल्लाह खानी संस्कार। संस्कार की अगर हम बात करें तो केवल एक संस्कार होता था, कौन सा? बिस्मिल्लाह खानी, बिस्मिल्लाह खानी संस्कार, ठीक है, बिस्मिल्लाह खानी संस्कार। ये जो होता था ये कितने वर्ष की आयु में होता था? तो चार वर्ष चार माह चार दिन, ठीक है। जब बच्चे की आयु चार वर्ष चार माह और चार दिन हो जाती थी तब बच्चा जो है, तब ये संस्कार उसका बिस्मिल्लाह खानी संस्कार होता था, ठीक है। इसमें जो है बच्चे को क्या किया जाता था, जब बच्चे की आयु इतनी हो जाती थी तो घर पे जो है जो मौलवी होते थे, मौलवी को मतलब जो शिक्षा देने वाले थे उनको जो गुरु होते थे, जैसे वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली में गुरु, शिक्षक को गुरु कहा गया, और उसमें जो है बौद्ध भिक्षु कहा गया बौद्ध शिक्षा प्रणाली में, और इसमें जो है मौलवी लोग होते थे। तो मौलवी को घर पे बुलाया जाता था, इसके बाद फिर बच्चे को नहला धुला करके उनके सामने प्रस्तुत किया जाता था। और मौलवी साहब क्या करते थे, बच्चे को जो है कुरान की कुछ आयतें, कुरान की कुछ आयतें जो है रिपीट करने के लिए बोलते थे कि जो वो बोल रहे हैं उसको उसी चीज़ को दोहराने के लिए वो बोलते थे। और जैसे ही बच्चा जो है कुरान की एक आयत को वो दोहरा देता था, अगर वो दोहरा नहीं पाता था, कोई भी आयत नहीं बोल पाता था, तब उसको जो है क्या कहते थे कि केवल बिस्मिल्लाह शब्द बोल देना, केवल बिस्मिल्लाह शब्द ही सुन करके, तो जैसे ही वो बिस्मिल्लाह बोलते थे, जो मौलवी साहब थे, वैसे ही अगर बच्चे ने बिस्मिल्लाह बोल दिया तो उसका ये संस्कार कंप्लीट हो जाता था। ठीक है, तो इसमें एक संस्कार होता था और इसके साथ ही साथ इसमें जो शिक्षण संस्थाओं से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके बनते हैं, है ना, इसमें जो है आपके सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस बनते हैं वो आपके शिक्षण संस्थाओं से बनते हैं। कौन कौन से, देखिए इसमें जो है जो शिक्षण संस्थाएँ हैं, शिक्षण संस्थाएँ, ठीक है, एक आपका मकतब है, मकतब, दूसरा जो है मदरसा। इन्हीं से दो सबसे ज़्यादा, ये दो से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। है तो वैसे भी आपका बहुत सारा, अभी दो तीन चार और हैं, लेकिन जो प्रमुख रूप से जिससे क्वेश्चंस आपके बनते हैं उसमें से अगर हम लोग देखेंगे तो केवल दो का नाम सबसे ज़्यादा आता है। ठीक है, तो मकतब जो है, मकतब जो शब्द था ये किसके लिए था? ये प्राथमिक शिक्षा का केंद्र होता था। मकतब प्राथमिक शिक्षा का केंद्र, प्राथमिक शिक्षा का एक केंद्र होता था, माध्यमिक शिक्षा का एक केंद्र होता था। और जो मकतब का अर्थ था, मकतब का जो अर्थ था वो मकतब किस शब्द से बना था? कुतुब शब्द से। किससे? कुतुब शब्द से, है ना। किससे बना था? कुतुब शब्द से। कुतुब क्या था? कुतुब जो है एक आपका कुतुब शब्द जो है अरबी भाषा का एक शब्द था, वो वो जो है किससे संबंधित था? उस स्थान से संबंधित था जहां पर पढ़ना लिखना सिखाया जाता है। ठीक है, कुतुब का जो अर्थ था, कुतुब शब्द से मकतब बना। मकतब जो है प्राथमिक शिक्षा का प्रमुख केंद्र होता था। जो कुतुब का अर्थ था, कुतुब का अर्थ था आपका क्या? कुतुब का अर्थ है वह स्थान, वह स्थान जहां पढ़ना लिखना सिखाया जाता है, जहां पढ़ना लिखना सिखाया जाता है, सिखाया जाता है। ठीक है, वह स्थान जहाँ पे पढ़ना लिखना सिखाया जाता है उसे हम कुतुब कहते हैं। और उसी शब्द से मकतब शब्द को लिया गया था। मकतब जो है आपके ज़्यादातर अभी आज भी, आज की परिस्थितियों में भी अगर आप देखेंगे तो मकतब आपको मिलेंगे मस्जिदों से लगे हुए। ठीक है, तो मकतब जो होते थे वो प्राथमिक शिक्षा के जो केंद्र होते थे वो जो है मस्जिदों से लगे हुए होते थे और उसी मस्जिद में जो दुआ वगैरह करने जाते थे और साथ ही साथ जो उसमें मौलवी एक होता था वही मौलवी जो है शिक्षा का वाहक होता था, शिक्षा प्रदान करता था। ठीक है, अब इसके बाद मदरसा जो है आपका, मदरसा जो है, मदरसा शब्द आपका दरस शब्द से बना है।
है ना? ये जो है आपका मदरसा शब्द आपका ये उच्च शिक्षा का केंद्र होता था। ये उच्च शिक्षा का केंद्र है, उच्च शिक्षा का केंद्र होता था। और मदरसा जो शब्द था वो दरस शब्द से बना है, ठीक है, दरस शब्द से बना था। दरस का अर्थ था आपका, दरस का जो अर्थ था वो क्या था? भाषण देना, है ना। वह स्थान जहां पर भाषण दिया जाता है उसे हम क्या कहते हैं? मदरसा कहते हैं। मतलब जहां पर आप लेक्चर मेथड से जहां पे पढ़ाई होती है वो मदरसा कहलाता था, ठीक है। तो प्राथमिक शिक्षा का केंद्र मकतब, उच्च शिक्षा का केंद्र मदरसा होता था। ओके, इसके बाद इसमें जो एक चीज़ और महत्वपूर्ण है वो है इनकी उपाधियां, है ना। इसमें जो है कौन-कौन सी चीज़ें पढ़ने के बाद, मतलब कौन-कौन सा सब्जेक्ट पढ़ने के बाद कौन-कौन सी उपाधि मिलती थी, वहां से भी आपके कई सारे क्वेश्चंस बनते हैं। ओके, इतना आपको क्लियर हो गया। चलिए उपाधियों की बात कर लें। देखिए इसमें आमिल, काबिल, फाजिल, इसकी बात हम लोग करेंगे, है ना। चलिए उपाधियां, अगर हम इसकी उपाधियों की बात करें तो इसमें जो है आमिल की उपाधि, आमिल जो इस्लाम धर्म में विशेष शिक्षा प्राप्त करता था, इस्लाम धर्म की, धर्म की विशेष शिक्षा प्राप्त करने पर, विशेष शिक्षा प्राप्त करने पर, प्राप्त करने पर बच्चे को क्या दिया जाता था? आमिल की डिग्री दी जाती थी, ठीक है। इसके बाद आमिल के बाद एक और डिग्री आती है जिसको कामिल कहते हैं, सॉरी काबिल कहते हैं, है ना। काबिल की डिग्री किसको मिलती थी? काबिल जो है, काबिल जो अरबी और फारसी साहित्य पढ़ता था, अरबी एवं फारसी साहित्य का, का अध्ययन करने पर, अध्ययन करने पर, ठीक है, अरबी एवं फारसी साहित्य का अध्ययन करने पर उसे जो है काबिल की उपाधि मिलती थी, ठीक है। इसके बाद तीसरा आता है फाजिल, है ना, सबसे ज्यादा क्वेश्चन यहीं से बनता है, फाजिल। फाजिल की उपाधि किसको मिलती थी? तो फाजिल जो है आपका जो तर्क एवं दर्शन शास्त्र, तर्क एवं दर्शन शास्त्र का, दर्शन शास्त्र का अध्ययन करने वाले को, करने वाले को, ठीक है, तर्क एवं दर्शन शास्त्र का अध्ययन करने वाले को क्या मिलता था? फाजिल का डिग्री मिलता था। ओके, फाजिल का डिग्री मिलता था, है ना। तो ये जो है आपका इतना जो है मुस्लिम कालीन शिक्षा प्रणाली में महत्वपूर्ण रहा। एक आपका संस्कार है और दूसरा जो है दो तीन डिग्रियाँ जो है इनको दी जाती, उपाधियाँ दी जाती थी, वो भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें और दो आपकी शिक्षण संस्थाएँ हैं, उनको आपको याद करना है। ओके, तो इतनी सारी चीज़ें आपकी इससे रहा मुस्लिम कालीन शिक्षा प्रणाली या फिर मध्यकालीन शिक्षा प्रणाली से। ओके, अब इसके बाद जब हमारा देश, अब जब हमारे यहाँ जो है ईस्ट इंडिया कंपनी आ गई, है ना, हमारे यहाँ जो है चौदह सौ अंठानवे धीरे धीरे जो है जब मुस्लिम काल ख़त्म हुआ तो लगभग लगभग चौदह सौ अंठानवे आ गया था। तो चौदह सौ अंठानवे के आसपास में हमारे यहाँ पुर्तगाली आए और पुर्तगालियों ने जो है यहाँ पर शिक्षा का आ, मतलब प्रसार करना शुरू किया। मतलब वो जो है यहाँ पे आए थे क्या करने के लिए, व्यापार करने के लिए। लेकिन यहाँ पर आकर के जब बहुत दिनों तक वो व्यापार करने लगे तो बहुत सारे ऐसे लोग थे जो यहीं पर शादी विवाह कर लिए और जिनके बच्चों की शिक्षा दीक्षा पर प्रभाव पड़ने लगा। तो उन्होंने जो है शिक्षा पर जब उनके बच्चों के ऊपर शिक्षा के ऊपर प्रभाव पड़ा तो उन्होंने जो है उनकी शिक्षा की व्यवस्था के लिए पहले जो है कुछ शिक्षा की व्यवस्था भारत में भी करनी शुरू कर दी, ठीक है। तो चौदह सौ अंठानवे से फिर धीरे धीरे जो है आपका ये विकास का एक पीरियड है ना, एक तरीके से हम कहानी की तरह आपको पूरा का पूरा इतिहास बताते चलेंगे, ओके। इसके बाद आपका धीरे धीरे आपका ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सोलह सौ ईस्वी में आ गई ईस्ट इंडिया कंपनी। और ईस्ट इंडिया कंपनी ने भी शुरुआत में तो कुछ किया नहीं, धीरे धीरे समय बीत गया, बीतता गया। फिर जो है करीब करीब आपका सौ डेढ़ सौ साल बीता होगा, तो उसी समय उस दौरान जो है बहुत सारे ऐसे अधिकारी थे, अंग्रेज अधिकारी थे जो भारत में आकर के बहुत दिनों तक रुक गए। तो वो उनका भी जो है वो शादी वगैरह करके यहाँ पे आ गए, यहाँ पे आकर इनके भी बच्चे बड़े होने लगे, तो उनकी भी शिक्षा के लिए व्यवस्था मतलब कहीं ना कहीं समस्या होने लगी। और इसके साथ ही साथ जो है भारत में भी इस चीज़ की जो है डिमांड होने लगी थी, मांग होने लगी थी कि कहीं ना कहीं शिक्षा की व्यवस्था होनी चाहिए, ठीक है। तो फिर यहाँ से जो है शिक्षा की शुरुआत होती है, है ना। ईस्ट इंडिया कंपनी के बाद जो है जब अंग्रेज यहाँ पर आते हैं तो अंग्रेज़ों ने आ, किस प्रकार से अंग्रेज़ों ने कौन-कौन से काम किए उसकी बात हम लोग अब यहाँ से करेंगे, ठीक है। मुख्य रूप से जो है सत्रह सौ इक्यासी, सत्रह सौ इक्यानवे, अट्ठारह सौ, है ना, ये सब आपका जो ईयर है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो किसमें क्या हुआ था वो सारी बातें हम लोग यहाँ पे करेंगे, ठीक। अच्छा एक बार बताइए अभी तक जितना कुछ आपको बताया सब क्लियर है? आ, तेज बहादुर जी गुड इवनिंग, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। चलिए भारत में जो ये है आपका कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको देखिए वो सारी चीज़ें हम उन्हीं चीज़ों की बात कर रहे हैं जो कि आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से महत्वपूर्ण है, ना कि आपको एकदम थ्योरेटिकल नॉलेज दे रहे हैं, है ना। थ्योरेटिकल नॉलेज नहीं है आपको, ये केवल और केवल कॉम्पिटेटिव एग्जाम की बेस्ड है, आपको कंपटीशन के लिए ये रहेगा, है ना। ओके, हम लोग जो है अब देखेंगे यहाँ पे चौदह सौ अंठानवे में आ गए यहाँ पे पुर्तगाली, ठीक है, पुर्तगाली, ओके, चौदह सौ अंठानवे। इसके बाद जब हम लोग और थोड़ा सा नीचे आते हैं तब हम जो है सत्रह सौ इक्यासी में, सत्रह सौ इक्यासी में जल्दी से कमेंट करिए क्या हुआ था। सत्रह सौ इक्यासी में कलकत्ता मदरसा, कलकत्ता मदरसा की स्थापना हुई। कलकत्ता मदरसा की स्थापना किसने की? वारेन हेस्टिंग्स ने, है ना। किसने? वारेन हेस्टिंग्स ने, Warren Hastings, okay. Warren Hastings ने कलकत्ता मदरसा की स्थापना की सत्रह सौ इक्यासी में, ओके। इसके बाद सत्रह सौ इक्यानवे में बनारस संस्कृत कॉलेज की स्थापना हुई। सत्रह सौ इक्यानवे में, सत्रह सौ इक्यानवे, इक्यानवे में किसकी हुई? Banaras Sanskrit college, Sanskrit college, okay. किसने किया था? जोनाथन डंकन ने, Jonathan Duncan, okay, Jonathan Duncan ने, ओके। सत्रह सौ इक्यानवे के बाद अठारह सौ में फोर्ट विलियम कॉलेज बना। अठारह सौ में Fort William college, William college, Fort William college, ये कौन बनाया था? आ, ये बनवाया था आपका लॉर्ड वेलेजली ने, ठीक है, लॉर्ड वेलेजली, ठीक है, लॉर्ड वेलेजली अठारह सौ में। फिर अठारह सौ के बाद हम लोग आएंगे अठारह सौ इक्कीस में, ठीक है। अठारह सौ इक्कीस में से पहले एक चीज़ और आप देख सकते हैं कि अठारह सौ इक्कीस से पहले भी एक चीज़ हुआ था आपका अठारह सौ तेरह में। क्या हुआ था अठारह सौ तेरह में? अठारह सौ तेरह में <clears throat> एक चार्टर एक्ट आया, है ना, अभी हम उसकी बात करेंगे, लेकिन ये इंस्टीट्यूशंस की बात कर रहे हैं तो एक उसी के लगे जो है एक साथ और बात कर लेते हैं। अठारह सौ इक्कीस Poona Sanskrit college, Poona Sanskrit college, पूना संस्कृत कॉलेज, ठीक है। स, ये जो है पूना संस्कृत कॉलेज किसने बनाया? एल्फिस्टन ने, एल्फिस्टन, ठीक है, एल्फिस्टन ने पूना संस्कृत कॉलेज बनवाया। देखिए ये सब कॉलेज की स्थापना क्यों हुई? क्योंकि अब जो है धीरे धीरे विरोध के सुर जो है यहाँ से निकलने लगे थे, लोग विरोध करना शुरू कर दिए थे कि शिक्षा का अधिकार मांगना शुरू कर दिए थे, और कहीं ना कहीं जो है जो उनकी मांग थी उस मांग को और बहुत जो विरोध था, विरोध को दबाने के लिए सबसे पहले मुस्लिमों के विरोध को दबाने के लिए क्या कर दिया गया, कलकत्ता मदरसा बना दिया गया, बनाया गया। फिर इसके बाद जो है हिंदुओं के विरोध को आ, कम करने के लिए, दबाने के लिए बनारस संस्कृत कॉलेज की स्थापना हुई। बनारस संस्कृत कॉलेज जो कि आजकल संपूर्णानंद संस्कृत यूनिवर्सिटी बना हुआ है बनारस में, वही था पहले बनारस संस्कृत कॉलेज, है ना, उसकी स्थापना हुई। इसके बाद जो है जब और थोड़ा सा समय बीता, फिर जो फोर्ट विलियम कॉलेज है जिसमें जो है कोई भी पढ़ सकता था, इसके बाद आपका बनारस पूना संस्कृत कॉलेज की स्थापना हुई, ठीक है। अब हम लोग चलेंगे 1813 में। 1813 के बाद अब हम लोग थोड़ा सा क्रम से आगे बढ़ेंगे, ओके। कोई दिक्कत नहीं है किसी को? यहाँ तक समझ में आ गया? किसी को कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? आवाज़ वगैरह सब कुछ क्लियर है? चलिए, 1813 में चार्टर एक्ट आया, है ना, 1813, 1813 में एक चार्टर एक्ट आया, चार्टर एक्ट। और ये चार्टर एक्ट में क्या कहा गया कि भारत में जो शिक्षा व्यवस्था है उसके विस्तार हेतु एक लाख रुपए का अनुदान दिया गया, ठीक है, एक लाख रुपए का, लाख रुपए का अनुदान, ठीक है। देखिए भाई, चैनल पर जो लोग भी नए आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा आप लोग, ठीक है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके, क्या हो गया ये एक लाख रुपए जो है, एक लाख रुपए का अनुदान दिया गया। अब एक लाख रुपए का जब अनुदान दिया गया तो उस समय चूँकि ये था कि भाई किसके ऊपर खर्च किया जाएगा, यहाँ से जो है थोड़ा सा कंट्रोवर्सी शुरू हुई कि जो पाश्चात्य शिक्षा व्यवस्था को मानने वाले थे वो लोग कहते थे कि भाई पाश्चात्य शिक्षा पर यह खर्च होना चाहिए, और इसके बाद जो है आ, कुछ लोग ये कहते थे जो भारतीय जो पाश्चात्य को मानते थे तो पाश्चात्य का समर्थन करने लगे, जो भारतीय शिक्षा व्यवस्था को मानते थे, जो प्राच्य को मानते थे वो प्राच्य को प्राच्य को आ, मानने के लिए समर्थन करने लगे, ठीक है। तो थोड़ा थोड़ा यहाँ कंट्रोवर्सी शुरू हुई, लेकिन चूंकि बहुत ज़्यादा अमाउंट नहीं था तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे कंट्रोवर्सी नहीं हुई। लेकिन जब आगे जो है, जब ये 1833 में 1833 में ये जो चार्टर एक्ट दूसरा, हर 20 साल पर एक चार्टर एक्ट आना था, ठीक है, हर 20 साल पर उनका एक व्यवस्था था जिसके तहत जो है हर साल, हर 20 साल पर एक चार्टर एक्ट आता था। तो ये 1813 में आया, 1813 के बाद 1833 में आया। तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर क्या किया गया, यहाँ पर ये जो अमाउंट था एक लाख रुपए, अब इसको क्या कर दिया गया, दस लाख रुपए कर दिया गया, ठीक है, इसको क्या कर दिया गया, दस लाख रुपए। ओके, इसका जो अमाउंट था उसको दस लाख रुपए कर दिया गया, है ना। अब यहाँ पर जब चूंकि इसको जो है दस लाख रुपए कर दिया गया, तो अब कहीं ना कहीं जो है अब लोगों में क्या हो गया, यहीं से जो है लोगों में ये होने लगा कि भाई ये जो खर्च है, ये जो पैसा मिला है, इस पैसे को जो है प्राच्य शिक्षा पर, कुछ लोग कहते थे कि प्राच्य शिक्षा व्यवस्था पर खर्च किया जाना चाहिए, कुछ लोग कहते थे कि प्राच्य पाश्चात्य शिक्षा पर खर्च किया जाना चाहिए। तो यहीं से प्राच्य पाश्चात्य विवाद शुरू होता है, ठीक है, यहीं से आपका प्राच्य पाश्चात्य विवाद शुरू होता है। इसके बाद फिर उस समय जो लॉर्ड गवर्नर होते हैं विलियम बेंटिक होते हैं, और वो जो है अपनी एक कानूनी सलाहकार के रूप में यहीं पर एंट्री होती है किसकी, लॉर्ड मैकाले की, ठीक है। लॉर्ड मैकाले आता है और पूरा का पूरा जो है जो शिक्षा व्यवस्था है उसको बदल के रख देता है, है ना। वो एकदम ऐसा जो है घुस जाता है कि पूरी तरीके से हमारी शिक्षा व्यवस्था ही लगभग बदल जाती है। ओके, चलिए क्या होता है यहाँ पे एक एक करके देखेंगे। 1833 के बाद जब विलियम बेंटिक ने जो है क्या किया, 1834 में आपका लॉर्ड मैकाले को बुलाता है। यहाँ पे लॉर्ड मैकाले विलियम बेंटिक का एक कानूनी सलाहकार बन के आता है, है ना। 1834 में विलियम बेंटिक भारत आया, sorry William Bentinck sorry Lord Macaulay, Macaulay Bharat आया, ठीक है। ये कब आता है, 1834 में, ठीक है। और ये जो है 2 फरवरी 1835 को, 1835 को 2 फरवरी 1835 को अपनी रिपोर्ट, रिपोर्ट बेंटिक को सौंपता है, सौंपता है। ओके, कब सौंपता है, ये 1835 में अपनी रिपोर्ट सौंपता है, ठीक है। अब उस रिपोर्ट में जो है क्या-क्या सुझाव था, या उसने जो है बहुत सारे स्टेटमेंट दिए थे, है ना, कथन क्या-क्या था, और कथन या सुझाव कह लीजिए, बहुत सारे कथन भी उसने दिया था और बहुत सारे सुझाव भी दिए थे, ठीक है। एक तो उसने ये कहा था कि सुझाव के रूप में ये कहा था कि जो शिक्षा का माध्यम होना चाहिए वो अंग्रेजी होना चाहिए, ठीक है। शिक्षा का माध्यम क्या होगा? अंग्रेजी होना चाहिए, ठीक है, अंग्रेजी होना चाहिए। और इसके इसने जो है कई सारे और स्टेटमेंट भी दिए, जैसे उसने ये कहा कि भारत में, भारत और अरबी साहित्य, अरबी एवं फारसी, भारतीय साहित्यों में अरबी एवं जो फारसी साहित्य हैं उनकी एक अलमारी, मतलब जो पूरा संपूर्ण साहित्य अरबी एवं फारसी फारसी साहित्य का जो जितना भी कलेक्शन है वो सारा का सारा कलेक्शन यूरोपीय साहित्य के किसी एक अलमारी के किसी एक कबोर्ड में बंद साहित्य के बराबर है। एक तो इसने ये स्टेटमेंट दिया कि जो हमारा जो है क्या होगा, शिक्षा, जो एक अच्छा पुस्तकालय है, है ना, एक अच्छे पुस्तकालय में बंद एक अलमारी, एक अच्छे पुस्तकालय में बंद एक अलमारी के एक जो एक बॉक्स होता है ना, एक बॉक्स में पूरे के पूरे संपू एक एक बॉक्स में बंद साहित्य जो यूरोपीय साहित्य है वो पूरे के पूरे भारतीय एवं भारतीय भारतीय साहित्य में अरबी एवं फारसी साहित्य, अरबी एवं फारसी साहित्य के बराबर है संपूर्ण। इस तरीके से कंपेयर किया कि भारत का जितना भी साहित्य है पूरा का पूरा साहित्य जो है किसके बराबर है, जो आपका अंग्रेजों का या फिर जो पाश्चात्य शिक्षा, पाश्चात्य साहित्य है, पाश्चात्य साहित्य की किसी एक पुस्तकालय की किसी एक अलमारी के एक कबोर्ड में बंद पुस्तकालय पुस्तकों के ज्ञान के बराबर है, साहित्य के बराबर है, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट इसने दिया निस्यंदन सिद्धांत का, है ना, फिल्टरेशन थियरी दिया इसने, निस्यंदन सिद्धांत, निस्यंदन, निस्यंदन सिद्धांत, फिल्टरेशन थियरी दिया, ठीक है। निस्यंदन सिद्धांत में इसने क्या कहा कि हमें जो है जो एलिट क्लास है, जो अपर क्लास है, ठीक है, जो बड़े बड़े लोग हैं, उनको जो है हमें शिक्षा शिक्षा देना है और जब वो शिक्षित हो जाएंगे तो उनसे जुड़े हुए लोग अपने आप शिक्षित हो जाएंगे। ऐसा मानता था वो कि अगर जो दूध वाला है, जो माली है, जो केयर टेकर है और जो आ, और लोग हैं, वो लोग जो लोग भी एक एलिट क्लास से जुड़े हुए हैं, वो अगर हम केवल एलिट क्लास को प्रशिक्षित कर देंगे, शिक्षित कर देंगे, तो उससे जुड़े हुए हर कोई जो है कहीं ना कहीं उन उससे ऊपर से छन करके, यानी अगर हम इसको इसको शिक्षित कर देंगे तो यहाँ से इसके जो नीचे लोग रहने वाले हैं, यहाँ से इससे जो लोग जुड़े हुए लोग हैं, वो भी अपने आप यहाँ से जो ज्ञान है वो बढ़ता हुआ नीचे आएगा और सभी लोग यहाँ पर शिक्षित हो जाएंगे, ठीक है। इसकी बात इसने किया, ओके। इसके बाद इसने जो है एक चीज़ और कहा कि इसने अपने पिताजी को पत्र लिखते हुए, अपने भारत में रहते हुए उसने अपने पिताजी को एक पत्र लिखा कि मैं एक ऐसी कौम बनाऊंगा, मैं एक ऐसी कौम यहाँ पर निर्मित करूंगा जो कि शक्ल और सूरत से तो भारतीय होंगे, शक्ल और सूरत से तो भारतीय होंगे, लेकिन कर्म से वो पूर्णतः अंग्रेज होंगे। ठीक है, यानी बाह्य रूप से तो वो भारतीय हैं, लेकिन कर्म रूप से, सोच से, जब वो काम करेंगे और सोच से वो पूरी तरीके से अंग्रेज हो चुके होंगे। हम एक ऐसी कौम का निर्माण करेंगे। ठीक है, वो सफल भी रहा है। अंग्रेजी शिक्षा जो है, अंग्रेजी इतना ज़्यादा हमारे ऊपर प्रभावी हो गई। I am new student sir, B H U B Ed entrance exam के लिए ये क्लास ले सकता हूँ? हाँ बिल्कुल ले सकती हैं। ज़िंदगी क्या लिखा है भाई पता नहीं, बिल्कुल ले सकते हैं। चलिए, जिद्दी गर्ल भाई, तैयारी चल रही है, बिल्कुल M.Ed एंट्रेंस की तैयारी चल रही है। इस बैच, ये जो है बैच लगभग लगभग कंप्लीट होने पर, अगर जो लोग अभी इस साल एडमिशन लेना चाहते हैं, इस बार अभी कहीं एंट्रेंस देना चाह रहे हैं, तो वो ज्वाइन कर सकते हैं, हमारी पेड बैच को ज्वाइन कर सकते हैं आप। ठीक है, बिल्कुल बहुत ही नॉमिनल शुल्क, जो कि आपकी जो शुल्क थी वो आपका छः सौ पच्चीस रुपये रखा था हमने, वो आपका बहुत ही नॉमिनल शुल्क है। इस शुल्क में आप अभी भी एडमिशन ले सकते हैं। ठीक है, चलिए, तो इतना आपको समझ में आ गया, निस्यंदन सिद्धांत आपको समझ में आ गया। इसके बाद आपका जो है आ, तो रंग रूप वाले भी बात इन्होंने कहा। फिर ये इतनी सारी बातें जो है इनकी महत्वपूर्ण रही, तो आप एक एक चीज़ को नोट करके रखिएगा, कहीं पर भी कुछ भी पूछा जाए आप आराम से आंसर करेंगे। ठीक है, अब आगे चलते हैं हम लोग 1835 से फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे, अठारह सौ उनतालीस में आएंगे। कब आएंगे? अठारह सौ उनतालीस। अठारह सौ उनतालीस में क्या हुआ, लॉर्ड ऑकलैंड आते हैं, है ना। यहाँ देखिए प्राच्य पाश्चात्य विवाद सुलझाने के लिए बुलाया गया था उसको, लॉर्ड मैकाले को, लेकिन उन्होंने जो है और भी ज़्यादा और भी ज़्यादा उसको भड़का दिया। ठीक है, क्वेश्चन में पूछा जाता है कि ये पीजीटी एजुकेशन में एक बार क्वेश्चन पूछा है कि जो प्राच्य पाश्चात्य विवाद शुरू हुआ था किसके समय में शुरू हुआ था, लॉर्ड मैकाले के समय में। और भी बहुत सारे ऑप्शन थे, तो लॉर्ड मैकाले उसमें सही था, क्योंकि लॉर्ड मैकाले ने जो है क्या किया, सोल्यूशन तो नहीं दिया लेकिन उसको भड़काने का काम किया कि पाश्चात्य शिक्षा व्यवस्था पर ज़्यादा खर्च किया जाना चाहिए, और भारतीय शिक्षा व्यवस्था या जो प्राच्य शिक्षा व्यवस्था है वो बेकार है, है ना। और उसने बहुत सारे सुझाव इस तरीके से दे दिए जो कि बहुत ही ज़्यादा और भी ज़्यादा कंट्रोवर्सी बढ़ गई। अब अठारह सौ उनतालीस में आते हैं Lord Auckland. Lord Auckland, Auckland इनको जो है श्रेय जाता है किसके लिए, प्राच्य पाश्चात्य विवाद को समाप्त करने के लिए। प्राच्य पाश्चात्य विवाद समाप्त हो जाता है।
पाश्चात्य विवाद समाप्त, ठीक है। ये आते हैं और जो है दोनों को बराबर बराबर हक दे करके ये प्राच्य पाश्चात्य विवाद को समाप्त कर देते हैं। अठारह सौ उनतालीस में प्राच्य पाश्चात्य जो है विवाद आपका समाप्त हो जाता है। ओके, चलिए आगे इसमें बढ़ेंगे हम लोग। फिर अठारह सौ उनतालीस के बाद जो है सीधे हम लोग आएँगे वुड डिस्पैच पर अठारह सौ चौवन, है ना, अठारह सौ चौवन, अठारह सौ चौवन क्या आया? वुड डिस्पैच आया, वुड का घोषणा पत्र, ठीक है, जिसको वुड डिस्पैच भी कहा गया। इसको जो है अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा गया, कुछ लोग इसको भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी बोले, ठीक है। इसको जो है मैग्ना कार्टा भारतीय शिक्षा का या अंग्रेजी शिक्षा का, कुछ लोग जो है भारतीय शिक्षा, कुछ लोग अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा, मैग्ना कार्टा भी इसको कहा गया, ठीक है। ये अठारह सौ चौवन में आया था और इसने जो है कौन-कौन से सुझाव दिए, बहुत ही महत्वपूर्ण सुझाव दिए हैं। इसने भारतीय शिक्षा व्यवस्था की रूपरेखा को बहुत ही ज़्यादा बदल दिया था, ठीक है। सुझाव, सुझाव देखते हैं इन्होंने कौन-कौन से सुझाव दिए। पहला जो इनका सुझाव था, जो प्रमुख सुझाव था, वो था इनका शिक्षा का उत्तरदायित्व कंपनी पर होगा। जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उस पर शिक्षा का दायित्व होगा, शिक्षा का दायित्व कंपनी पर, दायित्व कंपनी पर, ठीक है। दूसरा जो है इन्होंने दिया शिक्षा का दायित्व कंपनी पर। दूसरा जो इनका था जन शिक्षा विभाग की स्थापना, जन शिक्षा विभाग की स्थापना, जन शिक्षा विभाग की स्थापना, अनुदान प्रणाली, अनुदान सहायता अनुदान प्रणाली की शुरुआत। जो हमें स्कॉलरशिप मिलती है ना, वो इन्हीं के सुझाव के आधार पर शुरू हुई थी। सहायता अनुदान प्रणाली, अनुदान प्रणाली, ठीक है, सहायता अनुदान प्रणाली की शुरुआत हुई। ओके, सहायता अनुदान प्रणाली की यहाँ पे शुरुआत होती है। ओके, फिर इसके बाद जो है इन्होंने क्रमबद्ध विद्यालयों की स्थापना की बात की। क्रमबद्ध विद्यालयों की स्थापना, क्रमबद्ध विद्यालयों की स्थापना, विद्यालयों की स्थापना। क्रमबद्ध का मतलब क्या हुआ? तो यहाँ जो है प्राइमरी, मिडिल, प्राइमरी हो गया, मिडिल हो गया, secondary, secondary, senior secondary, higher, इस तरीके से जो होगा, ये इस तरीके से एक सीढ़ीनुमा संरचना बनेगी, है ना, ये जो है होना चाहिए। ओके, इसके बाद जो है एक चीज़ और, इन्हीं के जो है सुझावों के आधार पर अठारह सौ चौवन का जो वुड का घोषणा पत्र था, इन्हीं के सुझावों के आधार पर तीन प्रमुख विश्वविद्यालयों की स्थापना अठारह सौ सत्तावन में हुई थी, ठीक है ना। तीन क्रमबद्ध, तीन प्रमुख विश्वविद्यालयों, इन्हीं के तर्ज पर। चलिए इसको थोड़ा सा एज आ, मतलब समय आगे बढ़ा लेते हैं। अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ सत्तावन में तीन क्रमबद्ध विद्यालयों, तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना, विद्यालयों की स्थापना, ठीक है। किस विश्वविद्यालय के तर्ज पर था? लंदन विश्वविद्यालय के तर्ज पर तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई। कौन-कौन से थे? तो इसमें जो है आपका नाम आता है, आ, इसमें एक नाम आपका आता है आ, कलकत्ता, कलकत्ता विश्वविद्यालय, कलकत्ता मतलब तीन जगह, कलकत्ता नाम नहीं था, कलकत्ता में, मद्रास में, जिसको आजकल चेन्नई कह रहे हैं, मद्रास में और मुंबई में, ठीक है। इन तीन जगहों पर जो है जो वुड डिस्पैच था उसी के सुझावों के आधार पर उन्नीस सौ सत्तावन में तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई। ओके, अब अठारह सौ सत्तावन के बाद हम लोग चलेंगे किस पे? हम चलेंगे अठारह सौ बयासी, हंटर कमीशन, अठारह सौ बयासी, अठारह सौ बयासी हंटर कमीशन, हंटर आयोग, हंटर आयोग, ठीक है। क्या था आपका? अच्छा, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है?
देखिए जिद्दी जी जो भी हैं, इसका पीडीएफ आपको जो पेड बैच है उसमें मिलेगा, ठीक है। इसका पीडीएफ आपको पेड बैच में मिलेगा। यहाँ जो है आपको सिर्फ और सिर्फ अगर पीडीएफ तो नहीं मिल पाएगा, आप यहाँ से चाहें तो आप इसका नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। हम लोग इसको जो है 1900 तक लेकर के चलेंगे, अब उसको रोक देंगे, ठीक है। 1900 तक लेकर चलेंगे, इसको रोकेंगे, फिर नेक्स्ट जो अगला जो पार्ट होगा उसको ले, उसमें जो है 1900 के बाद शुरू करेंगे ना, चूँकि ना बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा। हंटर कमीशन, हंटर कमीशन के बाद फिर हम लोग जो है सीधे सीधे आगे आ जाते हैं। हंटर कमीशन के बाद हम लोग <coughs> ये 1900 है ना, 1900 में, ठीक है, 1900, 1901, 1904, ठीक है, 1900, 1901 और 1904, यहाँ तक हम लोग हंटर कमीशन तक देख लिए हैं। और हंटर कमीशन के बाद जब हम लोग 1900 वाला 1900 तक ला करके रोकना था, तो यहाँ से अब हम लोग जो है कल से कल शुरू करेंगे, है ना। जो नेक्स्ट हमारा जो मैराथन क्लास होगा उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे। एक्चुअली मेरी दूसरी क्लास है तो इसलिए थोड़ा सा आ, समय का अभाव है। तो इतना जो कुछ भी हमने आपको समझाया है, कोशिश किया है हमने कि एक एक पोर्शन और एक एक चीज़ आपको क्लियर रहे, और जो भी क्वेश्चन आपके बनते हैं, जहाँ से भी बनते हैं, वो सारे के सारे पोर्शन हमने कवर करने का कोशिश किया है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आज की क्लास आपको बेहतर लगी होगी, चीज़ें पसंद आई होंगी, आपके हेल्प, आपका हम हेल्प जो है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कर पा रहे हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अभी नहीं, अगर जो लोग बाद में भी वीडियो देखेंगे वो कमेंट करके, वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएंगे आज की क्लास आपको कैसे लगी। फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में, और जो लोग भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और चलिए नेक्स्ट मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, ऑल the best.